रादे किश्णा कैसे हैं आप सब लोग आसा करती हूं आप सब अच्छी होंगे यह देखिए आज मैंने बनाई है चार और पांच नम्मर के लुद्डू पॉपल की ड्रेस कि अच्छी है यह देखिए हमने यह दो कलर की उनली है एक रीम कलर है यह ग्रीन कलर है प्यार आशाओ साइनिंग बाली होने यह त्री प्लाई की उने यह टू प्लाई की उने तो चलिए आज हम बनाएंगे चार और पांच नम्मर के लडू पॉपल के लिए ड्रेस तो उसके लिए हमें यह देखिए मैं यहाँ पर एक लोग बना लेती हूं इस तरीके से ऐसे पर चलिए उसके लिए में चैन बनाऊंगी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलर यह देखिए हमारी यह देखिए मैंने सोले चैन बना लिए अब मैं तीन अब मैं तीन चैन अब और और बनाऊंगी एक दो तीन अब हम जिस पर चैन पर हमने उठा रखा है इस मैं से एक डबल कुर्श्य बनाएंगे इसी चैन मैं से एक और डबल कुर्श्य बनाएंगे हर चैन मैं से हमें एक एक डबल कुर्श्य बनाने है तो चलिए मैं बना लेती हूँ देखे उसी चैन में से फिर से हम एक डबल कुर्श्या और बनाएंगे अब अगली चैन में से हम दो डबल कुर्श्या बनाएंगे इस तरीकी से में हमारे पास ये सोले चैन है पूरी तो इन में से मैं दो दो डबल कुर्श्या बना लिए दिखाती हूं आपको आगे क्या करना है ये देखिए मैंने हर चैन में से दो दो डबल कुर्श्या बना लिएंगे अब फिर से हमें तीन चैन बनाऊंगे अब हम हर चैन में से एक एक डबल कुर्श्या बनाएंगे गेले कि इदीकिए मैंने दो रो बना लिए पहले हमने 26 चैन बनाई उसमें हर एक चैन में दो-दो डवल कुर्श्या बनाई है उसकी बार हमने हर एक चैन में सिंगल डवल कुर्श्या बनाई है तो अब हम एक रो और बना लेते हैं, हाप डबल कुरश्या की रो बनाएंगे हम, उसके लिए हम दो चैन बनाएंगे, हाप डबल कुरश्या बनाएंगे, हम एक हमारी हाप डबल कुरश्या ये हो गई, जो हमने दो चैन बनाई है, अब अगली चैन में हम एक हाप डबल कुश्या और बनाएंगे यह देखिए इस तरीके से हर चैन में हमें एक हाप डबल कुश्या बनाने है घेर को हमें थोड़ा सा और नीचा करना है यह देखिए तो चलिए मैं इस तरीके से एक हाप डबल कुश्या की रो और बना लेती हूँ इसमें आगे बताऊंगे फिर हमको क्या करना है चलिए मैं बना लेती है इसको यह देखिए मैंने हाप डबल कुश्या वाली रो बना लिए एक अब हम चोली को जोइंट करेंगे हमेज में तीन चैन बनाएंगे दो ये तीन अब हम इसी चैन में एक डबल कुर्श्या बनाएंगे ये दो हमारी डबल कुर्श्या हो गए ये तीन चैन और एक डबल कुर्श्या फिर उस्से अगली चैन में हम दो डबल कुर्श्या बनाएंगे 12 3 तिरिज एंद में भी हम 2 ंकृष्या बना ये अब चौति पिन में भी हम 2 ंकृष्या बना लेंगे ये हम 2-2 ? बना रहे हैं ये लिए हम लंद में 2-2 उल्ल कृष्या बना रहें हैं इसमेट तो अब हम 8 चैन छोड़ेंगे, बाजू के लिए 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, ये 8, 9 चैन में हम डबल कुर्शिया बना लेंगे, ये देखेंगे नवी चैन में हम इसी चैन में एक डबल कुर्शिया बनाएंगे, अब हम 8 चैन में दो-दो डबल कुर्शिया बनाएंगे हमारा घेर यहीं से स्टार्ट हो जाएगा और चोली भी हमारी बन जाएगे तो चलिए मैं 8 चैन में दो-दो डबल कुर्शिया बनाके दिखाती है, ये देखेंगे मैंने बैक साड में 8 चैन में दो-दो डबल कुर्शिया बनाएं, अब फिर से हम 8 चैन बाजू के लिए छोड़ेंगे एक, दो, तीन, च्यार, पान, छे, साथ, आठ ये नॉमें इसमें भी हम दो डबल कुर्शिया बनाएंगे यहां सी हमारा घीर चालू हो गया देखेंगे दो डबल कुर्शिया, सेम चैन में इसमें भॉपे यहां साथ वहां झाल यहां कि यह हमारी यहां पर दो डॉलोश है कि अब हमारी यह चैन चोली बन गई है और हमारे एक यह घीर भी इस्स्टार्ट हो गया है बनना देखिए सब्सक्राइब से फेल रहा है हमाया देन तो चलिए अब हम इसको जोइंट कर लेते हुआ है हम यहां पर हमने तीन चैन बनाएं थी इसमें हम इसमें अधिस कर देंगे जोंट कर देंगे कि अज़र यह इदेखिए मैंने चुली यहां पर जोंट कर दिए अब मैं इन चैन बना एक मन बना लिए, दो ये तीन, अब फिर से हम चार चन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, अब हम, एक, दो, तीसरी चन में हम इसको जोइंट कर देंगे, ये दिखिए, फिर से चार चन बनाएंगे, एक, दो, तीन, ये चार लोक लेंगे, फिर से हम दो चन चोड़ेंगे, एक, एक, दो, और ये तीन, तीसरी चन में हम फिर से इसको जोइंट कर देंगे, ये दिखिए, फिर से हम तीन चन बनाएंगे, चार चैन बनाएंगे यह देखिए हमने चार चैन बना ली फिर से लोब लेंगे हम और फिर से हम एक दो दो चेन छोड़ के तीसरी चैन में इसको जोईंट कर देंगे तो पूरी रो हमें इसी तरीके से बनानी है तो चलिए मैं बना लेती हूँ फिर आपको दिखाऊंगे आगे क्या करना है मैंने एक पूरी रो बना लिया मैं लास्ट में आ गई हूँ अब हमारी एक दो चैन बची है अब फिर से हम चार चैन बनाएंगे दो तीन चार अब हमने ये तीन चैन बनाई थी यहाँ पर हम जोइंट कर देंगे यह देखिए तो चलिए अब में बनाऊंगे इसको हमें दो चैन बनानी है एक दो और इसमें हम जोइंट कर देंगे सिलिपे इस्टिच दो चैन बनानी है हमें यह देखिए यह देखिए एक दो तीन इसमें हमें चार डबल कुर्श्या बनानी है अब हम दो चैन बनाएंगे और यहाँ पर हम इसको सिलिपे इस्टिच कर देंगे और इस वाली हम चैन में से इस तरीके से लेके बनाएंगे अब हम दो चैन बनाएंगे एक दो अब फिर से हम चार डबल कुर्श्या बनाएंगे अब बनाएंगे एक दो कि अब तीन कि चार अब फिर से हम दो चैन बनाएंगे कि देखिए और यहीं पर इस वाली चैन में हम इसको सिलिप इस्टिच कर देंगे एक देखिए अब इस वाले चैन में से हम एक बर बनाएंगे और यहां पर फिर हम एक रुश्या बना लेंगे तो चलिए इस तरह के से मैं जुम मुझे पूरी रो बना लेंगे तो मैं बना ली थी फिर आपको बताऊंगे आके क्या कर दो देखिए हमारा यह एक रुश्या कंप्लीट हो गई है हमने यह सिलिप इस्टिक कर दिया यहां पर अब देखिए इसी तरीके से हमें यह चैन बनानी है पूरे राउंड में तो चलिए मैं बना लेती हूं फिर दिखाऊंगे आपको आगे क्या करना है देखिए मैंने यह राउंड कंप्लीट कर दिया अब मैं लाश्ट में आ गई है तो इसको हम यहां पर सिलिप इस्टिच कर देएंगे यह देखिए अब हम दो चैन बनाएंगे एक दो और पहले हमने चार डवल कुर्षिय बनाएं ती पहले रो में अब हम पांच डवल कुर्षिय बनाएंगे और थोडा से हमें इसको दागे को ऊपर इस तरीके से देखिए ऐसे यह इसके ऊपर आना चाहिए इस तरी के से एक, दो, चार, पांच, पहले हमने यह चार डबल कुर्शिया बनाई, अब हम पांच डबल कुर्शिया बना रहे हैं, एक, दो, तीन, चार, यह पांच, फिर से हम दो चैन बनाएंगे, और यहां पे हम इनको जोइंट कर देंगे, और यहां से हम बनाएंगे, और इस तरीके से निकाल लेंगे, तो चलिए इस रो को में कम्प्लीट कर ले दियो, फिर दुखाऊंगी आपको, आगे क्या करना है, यह देखी, मैंने यह वाली रो बन कर दिया दाग, अब इस दागे को हम कट कर देंगे, अब हम इसमें दूसरा कलर लगाएंगे, यह कलर लगांगी मैं इसमें को जोइंट करेंगे, लेकिए इसमें एक गांट लगा लेंदे हम, इसमें हमने पहले चार चैन बनाई थी, इसमें दूसरी वाले में पांच, अब हम छे चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और यहाँ पर हम जोइंट कर देंगे, इस दागे में, यह देखी, फिर से हम छे चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, पिछे, फिर से हम इस आगे वाले में, यहाँ पर लाके हम जोइंट करेंगे, तो चलिए इसी तरीके से में पूरी रो बनागे, कम्प्लेट कर देती हम, फिर दिखाऊंगे आपको, आगे क्या करना है, यह देखी, यह मैंने चैन बना लिएंगे, अब हम दो चैन बनाएंगे, एक, दो, अब मैं इसमें साथ डवल कुर्श्या बनाऊंगे, यह देखी, एक, एक बन गई, दो, यह इस से ऊपर निकलनी चाहिए, बार, यह देखी, मैंने इसमें साथ डवल कुर्श्या बना लिएंगे, अब फिर से हम दो चैन बनाएंगे, एक, दो, और यहाँ पर हम, इसको स्लिप इस्टिच कर देएंगे, यह देखी, यह देखी, अब मैं इसमें डेजान डालूंगे, हम एक लूप लेंगे, और इसमें हम इसको पकड़के बनाएंगे, एक बार बन गया, अब यह हमारा, दो, तीन, चार, पांच, यह देखी, हमने यह पांच बार बनाया है, अब हम दो दो धागे निकालेंगे, इसमें से, अब हम इसको बना लेंगे, फिर दो निकालेंगे, फिर से दो धागे निकालेंगे हम, फिर से बनाएंगे, अब फिर से हम दो बनाएंगे अब फिर से हम दो दहगे निकालेंगे एक, दो, तीन, चार अब हम इसको पूरा बना लेंगे यहां तक निकालेंगे इस तरीके से हमें यह देजान इस वाली रो में बनानी है अब हम यहां पर इसको स्लिप इस्टिच करेंगे और दो चैन बनाएंगे एक, दो, फिर से हम साथ डबल कुर्शिय बनाएंगे एक, दो यहां पर हम इसको स्लिप इस्टिच बना देंगे अब फिर से यह वाली हम डियान फिर बनाएंगे यहां पर अब हम इसमें लेंगे एक, एक लूप लिया आपने यह दो तीन चार यह पांच अब हम दो, दो करके इसको दो धागे निकालेंगे एक बार में इसको बना लेंगे फिर से दो निकालेंगे फिर से बना लेंगे फिर से दो निकालेंगे हां फिर बना लेंगे और फिर से दो निकालेंगे बना लेंगे अब हम इनको एक साथ बनाएंगे इसको इसको slip stitch कर देंगे यह देखिए, दो चैन बनाएंगे, एक, दो, फिर से हम साथ डबल कुर्शिया बनाएंगे इसमें, तो चलिए इस तरीके से मैं, जैसे यह बनाया मैंने, पूरी रोग कम्प्लीट करके, मैं देखाती हूं आपको, देखिए, तो चलिए मैं बना लेती हूं, दागे को कट कट, अब हम दूसरा दागा लगाएंगे इसमें, ग्रीन कलर वाला, यह देखिए, हमें अब, तीन चैन बनानी है, और यह हमारा पहली डवल कुर्शिया, इसकी चैन में हमें, जोइंट करना है, अब हम चार चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, अब इसको हम इसी चैन में, जोइंट कर देंगे, अब हम परल बनाएंगे, एक चैन में हमें, सिंगल कुर्शिया बनानी है, फिर से हम, यह चार चैन बनाएंगे, दो, तीन, चार, और फिर से हम इसी चैन में हम, इसको जोइंट कर देंगे, इस तरीके से, अब हम इस चैन में बनाएंगे, अगली चैन में, सिंगल कुर्शिया, और इसी में फिर चार चैन बनाएंगे, और इसी चैन में हम फिर से इसको जोइंट करेंगे, और पल बनाएंगे, इसी तरीके से हमें, यह दिखिए, अब चार चेन बनाएंगे दो तीन चार फिर से हम इसी चेन में इसको जोइंट करेंगे और पर्ल बना देंगे फिर से हम एक सिंगल चेन बनाएंगे यह देखिए फिर से हम चार चेन बनाएंगे और फिर से हम यहीं इसको जोइंट कर दें फिर से हम इस चे अगली चेन में सिंगल चे कुरिश्य बनाएंगे देखी सिंगल कुरिश्य बनाके कितनी परल बनेंगे हमारे एक दो तीन चार पांच छे साथ परल बनाने हमें एक दो तीन चार पांच छे साथ पल बन गए हमारे अब हम कुरिश्य बनाएंगे अब दो चैन बनाएंगे अब फिर अब हम इसको यहाँ पर बनाएंगे फिर से हम दो चैन बनाएंगे एक दो यह यह इस डवल कुर्श्यावली चैन पर उपर हम इसको जोइंट कर देंगे अब हम फिर से चार चैन बनाएंगे और यहां पर हम पर्ल बना देंगे फिर अगली चैन में एक सिंगल कुर्श्यावन आएंगे फिर से इसी में हम चार चैन बना लेंगे तो चलिए इसी तरीकेसे में पूरा पूरी एक रो कंप्लीट कर लेती हूं फिर देखाँगे आपको आगे क्या यह देखिए हमारी यह ड्रेस बनके कंप्लीट है कितने आसान तरीके से बन गई है देखिए